Hello everyone, welcome back to my channel Kriti fashion designer. तो फ्रेंड, आज के वीडियो में ब्लाउज का back neck design बनाना बताएंगे। तो इसकी तैयार लंबाई हम चौदह इंच रखेंगे, तो जितनी रखना है एक इंच हमने ज़्यादा ले लिया था। शोल्डर साढ़े पाँच इंच, आर्म होल छः इंच और साढ़े दस इंच गले की गहराई लेते हुए, आर देखिए साढ़े दस इंच गले की गहराई होते लेते हुए राउंड शेप गले को देते हुए गले को तैयार कर लिया है। तो यानी गोल गला तैयार कर लेना है। सिंपल गोल गला आप तैयार कर सकते हैं। उसके बाद इस पर डिज़ाइन है। डिज़ाइन बनाने के लिए हमने ये कपड़ा ले लिया है। अब कपड़े पर देखिए इस तरह से सिलाई डालेंगे। अब इसको पलटना है, सीधे सीधा ही कपड़ा कट कर लेना है। सिलाई हमने डाल दी है। अब इसको पलट कर सीधा कर लेंगे। तो इस तरह से पलट कर सीधा कर लेना है। सीधा करने के बाद इसे कट करना है। देखिए इतनी चौड़ाई इसकी रखनी है, जैसा कि आप देख रहे हैं। अब हमें कट करना है दो दो इंच का। अब दो दो इंच का कट करेंगे। पूरे गले पर ये डिजाइंस रहेगा इससे, तो इसलिए पट ये डिजाइंस ज़्यादा लगेगी। इस तरह पट्टियों को कट करना है। तो हमने कट करके इकट्ठा कर लिया है। अब इसको लगाना है। देखिए ब्लैक कलर है तो यहाँ पर समझ में थोड़ा कम आएगा, पूरा हम क्लियर करते चलेंगे। देखिए अब गले वाली साइड से इसको लगाना है। फोल्डिंग वाली साइड गले के बाहर की तरफ करना है और खुली वाली साइड गले की तरफ करना है। एक एक इंच की दूरी पर, एक इंच दो पॉइंट की दूरी पर इसको रखना है। तो इस तरह से पूरे गले पर इसको लगाएंगे। दूरी एक इंच दो पॉइंट लेनी है। एक इंच दो पॉइंट पर और एक दूसरे डिजाइन्स रखेंगे और पूरे गले पर एक बराबर से इसको लगाएंगे। तो ये देखिए पूरे पर लगा लिया है। अब यहाँ से हमें बीच में थोड़ा सा गैप देना है और ठीक उसी के सामने दूसरे डिजाइन्स रखना है। यानी जितनी डिजाइनें लगी हैं उतनी ही अब लगेंगी, ठीक एक दूसरे के सामने रखते हुए और बीच में थोड़ा गैप देंगे, बिल्कुल सटा कर नहीं रखेंगे, ज़्यादा नहीं देना है, हल्का सा गैप देते हुए इसको रखना है और लगाना है। बंद वाली साइड दोनों की मिलाकर रखना है। बंद वाली साइड दोनों की एक तरफ रहेगी और खुली वाली साइड इस वाली डिजाइन्स की बाहर की तरफ रहेगी। तो ये देखिए पूरे पर हमने लगा लिया है। अब इसे लगाने के बाद हमें देखिए उसी साइज़ की ये पट्टी हमने ली है तिरछे कपड़े पर, जो कि अब गले पर लगानी है। ये गला पट्टी इस तरह से तैयार करके ले लेना है। अब दोनों साइड की जो डिजाइनें लगाई है उसकी सिलाई को कवर करने के लिए ये पट्टी लगाएंगे, इसलिए और ये पट्टी तैयार की है। अब इसको इस तरह से लगा देना है।
तो ये देखिए इस तरह लगा देंगे पट्टी के दोनों तरफ से सिलाई डाल देंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं। ये पट्टी लगाई हमने और दोनों तरफ से सिलाई डाल दी। अब हमें देखिए लगाना है बाहर वाली तरफ से पट्टी लगाना है। जो बाहर वाली तरफ से डिजाइनें लगाई हैं उस पर भी हमें इस तरह से पट्टी लगा देना है। तो ये देखिए इस तरह पट्टी लगा देंगे और पट्टी के दोनों तरफ से सिलाई डाल देंगे। तो ये दोनों तरफ से सिलाई डालते हुए ये पट्टी भी लगा लेना है हमें, जैसा कि हम लगा रहे हैं। दोनों तरफ से इस पर भी सिलाइयाँ डालेंगे। तो ये हमने दोनों तरफ से सिलाई डालते हुए पट्टी लगा ली है। अब हमें गोल्डन डोरी लेना है। तो देखिए इस तरह डोरी लेंगे, डोरी की लंबाई ज़्यादा रखनी है और इस तरह डालनी है। हर एक डिज़ाइन में डालना है। फिर ये दोनों की साइड चेंज करते हुए देखिए क्रॉस करते हुए इस तरह से डालना है। अब पूरी डिज़ाइन इसी तरह से बनानी है, पूरी डिज़ाइन में इसी तरह डोरियाँ डाल लेनी है। तो इसी तरह डाल लीजिएगा, जैसा कि हमने डाल लिया। पूरी डिज़ाइनें हमारी ये गले की तैयार हुई। अब हमें नीचे बॉर्डर लगाना है, तो ये बॉर्डर लगा देंगे। गले का डिज़ाइन हमारा तैयार हुआ। बॉर्डर लगाने के बाद ये डिज़ाइन हमारा तैयार हो जाएगा। तो बॉर्डर के दोनों तरफ से सिलाई डालते हुए इस तरह से लगा लेना है। तो ये देखिए बॉर्डर लगा दिया है। अब दोनों प्लेट्स डाल देंगे, उसके बाद डिज़ाइन हमारा तैयार हो जाएगा। डिज़ाइन अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा, साथ में bell icon को भी दबा लीजिएगा ताकि जब भी नया वीडियो लेकर आएँ उसकी नोटिफिकेशन मिल सके।